आज हम एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 5 शुरू करेंगे। 5 एक्सरसाइज 1.1। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन 9m, 9m plus 1 या 9m plus 8 के रूप का होता है। अब इसका हल करते हैं हम। देखो यहाँ दे रखा है किसी धनात्मक पूर्णांक, तो माना कोई धनात्मक पूर्णांक a है। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का EDL का जब हम प्रयोग करेंगे, प्रयोग करने पर a equals to BQ plus R, ये हमें पता है। और क्या पता है इसमें कि Q 0 से बड़ा होना चाहिए और R 0 और B के बीच का होना चाहिए। अब देखा जाए तो इसमें B को 9 होना चाहिए, जैसा कि हम हर बार ये करते रहते हैं। अगर हम B को 9 लेते हैं तो R का मान 0 से लेकर 8 तक होगा, 0 1 2 3 4 5 6 7 8। तो ये क्वेश्चन बहुत बड़ा हो जाएगा। हम क्या करते हैं, 9 के गुणनखंड करते हैं। 9 के गुणनखंड 3 इंटू 3 तो 3 हो गया। तो इस केस में हम b को b बराबर 3 लेने पर, अगर b को हमने 3 लिया तो r 0 और 3 के बीच का हो जाएगा, अर्थात r जो है वो 0, 1 और 2 हो जाएगा। अब ये आया a is equal to 3q plus r, r की वैल्यू 0, 1 एंड 2। यदि r बराबर 0 हम लें तो a हो गया 3q। अब हमें यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ इसमें हमें घन करना है, तो इसका घन लेने पर घन लेने पर दोनों पक्षों का, तो a की क्यूब is equal to 3 की cube, a cube is equal to 27 q की cube, a cube is equal to हमें 9m की फॉर्म में लेना है, तो 9 को हम बाहर निकालेंगे, बचेगा 3 की cube, a cube is equal to 9m, जहां m बराबर 9 क्यू सॉरी 3q की क्यूब हो गया। तो एक हमारा आ गया कि 9m की फॉर्म में हमें मिल गया। यदि r बराबर हम लें 1, a equals to 3q plus 1, फिर से दोनों पक्षों का घन लेने पर a की cube is equal to 3q plus 1 की cube, a cube is equal to, अब इसमें फार्मूला लगाएंगे a plus B का घन, इसका होता है a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube, ये इसका सूत्र होता है। तो हम इस सूत्र का प्रयोग करके 27 a की क्यूब 3 की क्यू की क्यूब, तो ये हो जाएगा 27, इसको दोबारा लिख देते हैं, a cube is equal to 3q की क्यूब प्लस 3 3q का whole square into 1 plus 3 into 3q 1 का स्क्वायर प्लस 1 की क्यूब, तो ये हो गया 27q की क्यूब प्लस 3 3 9 3 27 q square 3 3 9 q plus 1। हमें 9 की फॉर्म में लेके आना है। अब इन तीनों में से हम 9 को कॉमन ले सकते हैं, 3q की cube plus 3q square plus q, और 1 को अलग कर दिया हमने, ये आ गया 9m plus 1, जहाँ m को क्या लिया हमने 3q की cube plus 3q square plus q। तो अब हमारा तीनों केस में 9m, दो केस में आ गया 9m आ गया और 9m plus 1 आ गया। अभी तीसरा केस हमारा भी बच रहा है, वो क्या है, यदि r equals to 2, a equals to 3q plus 2, फिर से घन लेने पर A की cube is equal to 3 cube plus 2 का होल क्यूब घन, a cube is equal to 3 cube plus 2 का क्यूब या घन। तो इसको 3 क्यूब की cube plus 3 3 cube square into 2 plus 3 into 3 cube into 2 का स्क्वायर प्लस 2 की क्यूब। इसको ओपन करो, खोलो इसको, तो 27 क्यू की क्यूब प्लस 3 3 9, 9 3 27, 27 2 54 क्यू स्क्वायर, 3 3 9 दूनी 18, 3 3 9 दूनी 18 दूनी 36 क्यू प्लस 8। अब यहाँ भी हम 9 को कॉमन ले सकते हैं। 3 क्यू की cube plus 6 q square plus 4 q और यहाँ प्लस 8। तो जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था वही हमें अब मिल गया है कि अब हमें इसके हम क्वेश्चन की जो लाइन है वो लिखेंगे। अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का घन, जो क्वेश्चन में से है वही हम यहाँ लिख देंगे, 9m, 9m plus 1 या 9m plus 8 के रूप का होता है। अब ये एक्सरसाइज यहाँ पे फिनिश होती है। आगे इसके बाद अगली एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 1.2 शुरू करते हैं हम। उसमें एक्सरसाइज में हमें HCF निकालना है, फंडामेंट हमें इसमें HCF और LCM निकालना है। ठीक है, तो वो तुमने पहले सीखा भी हुआ है, तो हम करते हैं इसको, शुरू करते हैं हम इसको। तो पहले इसका एग्जाम्पल शुरू करते हैं। एग्जाम्पल 7, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा 96 और 404 का HCF ज्ञात कीजिए।
और फिर इसका इनका LCM ज्ञात कीजिए। चलो इसका हल करते हैं। अभाज्य गुणनखंड विधि ये तुमने सीखी हुई है, 8th class में भी करी है तुमने ये। हम इसका गुणनखंड करते हैं 96 के। कैसे शुरू करते हैं देखो, सबसे पहले तो देखो अभाज्य नंबर कौन से होते हैं। पहले तो ये देखो अभाज्य संख्याएं 2 से शुरू होते हैं हमेशा, 2 3 5 7 11 13 17, जो किसी के टेबल में ना आती हो, किसी के पहाड़े में ना आती हो, वो सब संख्याएं अभाज्य संख्याएं होती हैं। सबसे छोटा नंबर है 2, तो सबसे पहले हम 2 से शुरू करते हैं। 2 2 4 the 8, 2 8 the 16। फिर जब तक ये 2 से जा सकता है, सबसे छोटे नंबर से सबसे पहले हम करते हैं। 2 4 the 2 1 the 2 2 the 4, 2 6 the 12, 2 3 the. अब ये 2 से नहीं जाता थी तो अब हम इसको 2 से करते हैं। अब 404 पे आ जाओ। 404 के अभाज्य गुणनखंड करते हैं। अब हम 2 2 0 2 2 2 1 the 2 2 0 the 0 2 1 the 2, यहाँ आ गया। अब ये 2 से नहीं जाएगा, अब किससे जाएगा बताओ? ये जाएगा अब 3 से भी नहीं। 3 के लिए हम देखते हैं कि अगर इन दोनों का योग 3 के पहाड़े में आता है, इन तीनों संख्याओं का योग, तब ये 3 से जाता है। तो इसके बाद अब ये जाएगा, क्योंकि 101 ये भी एक अभाज्य संख्या है, तो ये पूरा नंबर 101 से ही जाएगा सीधा। 101 1 एकम 101। अब इसको हम करते हैं 96 को लिखो 2 into 2 into 2 into 2 into, oh sorry यहाँ भी मैंने 3 लिखना था, 3 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5 इंटू 3। और 404 को लिखो 2 इंटू 2 इंटू 101। अब HCF पहले हम ये निकालते हैं। पहले हमें कहा है कि HCF निकालो, तो HCF निकालने के लिए हमें क्या करना है, जो कि दोनों में कॉमन नंबर होता है वो HCF होता है। एक तो ये दोनों में, एक ये दोनों में, और कोई भी नंबर दोनों में नहीं है। तो 2 इंटू 2 4 के इक्वल हो गया, तो इसका HCF हो गया 4।
अब लिखा है कि इनका और फिर वर्ड आया, फिर, फिर का मतलब अलग से एलसीएम हमें नहीं निकालना इसका। एक सूत्र था तुम्हारा था कि संख्याओं का गुणनफल जो होता है वो is equal to HCF into LCM के इक्वल होता है। ये एक सूत्र था। संख्याएं हैं हमारी 96 into 404 is equal to HCF है 4, LCM हमारा ये है। LCM इस यहाँ से ये गुणा हो रहा है, यहाँ पे हमें चाहिए LCM, ये इधर 4 और LCM गुणा हो रहा है, ये is equal to के उधर जाएगा तो ये भाग में बदल जाता है। अब ये कट रहे हैं, देखो ये 4 एकम 4, 4 एकम 4, 4 एकम 4, इन दोनों का अगर हम गुणा करते हैं तो ये आता है 96 1 दा 96, 0 तो इसमें हो गया, 96 1 दा 96, ये आपका LCM आ गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन हम करते हैं इसमें। अब है ये 3 नंबर का एग्जाम्पल 8। संख्याएं हैं इसमें 6, 72 और 120 का अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा HCF तथा LCM ज्ञात कीजिए। इसका हल शुरू करते हैं। पहले तो हम 6 के अभाज्य गुणनखंड करेंगे। 2 3 दा 6, 3 1 दा 3। अब दूसरा नंबर 72 है, अब इसके बाद हम 72 के करेंगे। 2 3 दा 6, 2 6 दा 12, 2 1 दा 2, 2 8 दा 16, 2 9 दा 18, 3। अब ये 3 से जाएगा, देखो 2 से नहीं जाएगा क्योंकि इसमें बाद में कोई सम संख्या नहीं है। अब ये 3 के पहाड़े में आ रहा, 3 के टेबल में आ रहा, तो 3 से जाएगा, ये 3 1 दा 3। अब आया इसके बाद 120, अब ये 0 तो सम संख्या है, जिसके भी बाद में सम संख्या होती है वो हमेशा 2 से जाता है। 2 3 दा 2 0 दा, अब ये 2 1 दा 2 5 दा 15, अब ये जाएगा 3 से। देखो इसमें अगर 5 और 1 का योग करेंगे 6 आता है, 6 3 के पहाड़े में आता है, तो हमें ये पता चल जाता है कि ये 3 से जाएगा। 3 5 दा 15 और 5 1 दा 5। अब लिखो 6, गुणनखंड कर लिख देते हैं हम इसके, 2 इंटू 3। अब 72 को लिखो 2 into 2 into 2 into 3 into 3। अब 120 को लिखेंगे 2 into 2 into 2 into 3 into 5। देखो HCF के लिए तुम्हें बताया है कि जो भी नंबर, जो भी संख्या कॉमन हो वो लेते हैं हमेशा। अब देखो इसमें 3 कॉमन आए, 3 यहाँ भी है, 3 यहाँ भी है और 3 यहाँ भी है। तो एक तो 2 नंबर आ गया और ये दूसरा 3 नंबर, और कोई भी संख्या कॉमन नहीं है, तो इसका HCF हो गया 6। अब LCM कैसे निकालते हैं हम देखो। अब इसको दोबारा लिख देती हूँ मैं, 72 का हो गया 2 into 2 into 2 3 into 3, और 120 का हो गया 2 into 2 into 2 3 into 5। जो भी नंबर सबसे, अब 2 नंबर है, 2 नंबर कौन सी लाइन में सबसे ज़्यादा बार आया हुआ, इसमें 3 बार आया हुआ, इसमें 3 बार आया हुआ, तो हम जो सबसे ज़्यादा बार आया होता है 2 नंबर जिस भी लाइन में सबसे ज़्यादा बार आता है वो ले लेते हैं। तो 3 बार आया हुआ तो 3 बार ले लो। अब 3 नंबर देखो, यहाँ 2 बार आया हुआ, यहाँ 1 बार आया हुआ, सबसे ज़्यादा बार यहाँ 2 बार आया हुआ, तो यहाँ से 2 बार। अब 5 नंबर भी इसमें आया हुआ, इस लाइन में नहीं है, इस लाइन में नहीं है, इसमें है 5, तो ये एक बार है, ये सबसे ज़्यादा बार है, तो यहाँ 5। अब इसकी गुणा करो, 5 3 15, 3 45, दूनी 90, दूनी 180, दूनी 360। तो LCM आ गया आंसर। एक आंसर हमारा ये हो गया और दूसरा आंसर हमारा ये हो गया। अब इसके बाद एक तुम्हें क्वेश्चन जो तुम्हें थोड़ा सा हार्ड लगेगा एक्सरसाइज का, एक्सरसाइज पे आते हैं 1.1। क्वेश्चन नंबर 1 का आपको होमवर्क में जो करना है, first part, second part, third part, fourth part, ये तो आप करोगे होमवर्क में। फिफ्थ पार्ट आपको मैं बता रही हूँ क्वेश्चन नंबर 1 का।
ये नहीं कि आपने कॉपी में सिर्फ ये चार पार्ट ही करना है, जितना भी काम मैंने ये करवाया है सारा का सारा काम अपने कॉपी में उतारना है, क्योंकि ये सारा काम NCERT की बुक में से है और सारा आपकी कॉपी में होना चाहिए। चलो अब देखो इसके बाद ये हमारे पास नंबर है, हम अभाज्य, मैं क्वेश्चन पहले बता देती हूँ इसका क्या है। 7429 को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखो, ये क्वेश्चन आपका। अब देखो 7429, अब अगर इसको देखें इसका आखिर का नंबर ये 9 है, मतलब ये 2 के पहाड़े में नहीं जाएगा। अब देखो 9, अब दूसरा देखते हैं 3 से जाता कि नहीं जाता। 9 और 2 11 और 4 15 और 7 22, 22 भी 3 के पहाड़े में नहीं आता है, इसलिए ये उससे भी नहीं जाएगा। अच्छा 5 से करके देखो कि अभाज्य संख्याएं से ही करके देखना है हमें। 2 3 5 7 9, सॉरी 9 नहीं 11 13 17, इनसे करके देखना हमें सिर्फ। तो ये इसकी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये 17 से जाएगा सीधा, 17 4 द 68, इसको रफ में आप कर लेना भाग, तो ये आ जाएगा 437। इसको अब रफ में भाग करके देखना यहाँ पे अलग से 7429 को 17 से, 17 चौक 68, 14 में से 8 गए 6, ये 2, 17 3 51, 1 1 9, 17 7 119। अब देखो, अब इसके लिए अब दूसरी बात जाएगा ये 19 से, 19 दूनी 38, बचा 5, 57 हो गया, 19 3 57। ये 17 के बाद अगली अभाज्य संख्या 19 होती है, अगली 23 होती है, फिर 29 होती है, फिर 31 होती है, ये अभाज्य संख्या होती है। अब ये 23 भी अभाज्य संख्या है, तो 23 एकम 23। अब इसमें लिखा है अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखिए 7429, 17 इंटू 19 इंटू 23, तो ये हमारा आंसर आ गया।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2, ये भी आपका होमवर्क में है, आप खुद करोगे इसको। क्वेश्चन नंबर 3, ये भी होमवर्क में करोगे, ऐसे क्वेश्चन मैं आपको एग्जांपल्स में करवा चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर 4, ये भी आपका होमवर्क होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पर। एक्सरसाइज है 1.1। इससे पहले हम ये क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है इसका, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या के लिए संख्या 6 की घात n अंक 0 पर समाप्त हो सकती है। अब इसका हम हल करते हैं, इसका उत्तर लिखते हैं हम इसका। देखो, 6 की घात n अंक 0 पर समाप्त हो सकती है, मतलब क्या है कि इसके आखिर में 0 आना चाहिए। जैसे 10 आ जाए, 20 आ जाए, 100 आ जाए, आखिर में 0 होना चाहिए हमेशा। 200 आ जाए, 1000 आ जाए या 1540 आ जाए, आखिर में ये नंबर मैंने लिखे हैं यहाँ पे, आखिर में सबके 0 आना चाहिए। अब देखो, जब भी 0 आएगा तुम देखोगे कि 0 जहाँ भी आएगा वो संख्या हमेशा 5 से भाग होती है। तो यही बात हम यहाँ लिख देते हैं। यदि किसी संख्या के लिए संख्या के बाद n, यदि किसी n के लिए संख्या 6 की घात n 0 पर समाप्त होगी तो वह 5 से भाज्य होगी। अभी तुम्हें बताया था, मैंने यहाँ पे तुम्हें उदाहरण देके बताया कि किसी भी संख्या के आखिर में अगर 0 आता है तो वह संख्या 5 से भाग होगी होगी, ये पक्का है। अब मैं ये लाइन को छोड़ रही हूँ, आप भी ऐसे स्टेप से याद करना। तो अर्थात इसका मतलब क्या हुआ, अर्थात 6 की घात n के अभाज्य गुणनखंड में अगर उसके हम अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे तो इसमें अभाज्य संख्या 5 आना चाहिए, ये संख्या आनी चाहिए, 5 संख्या आनी चाहिए इसका मतलब, क्योंकि यहाँ देखो जो भी नंबर भाग करने में, जैसे इसके गुणनखंड में 17 आ रहा है, यहाँ 17 आ रहा है, ऐसे इसके गुणनखंड में 5 संख्या आनी चाहिए जरूर। अच्छा, एक स्टेप ये हो गया, दूसरा स्टेप ये हो गया। अब तीसरा देखो, अब हम देखेंगे कि अगर हम 6 के गुणनखंड करते हैं, क्योंकि अब देखो 6 की घात n, अगर मैं इसके गुणनखंड करूं तो 2 इंटू 3 की घात n आता है, या हम ये कह सकते हैं 2 की घात n और 3 की घात n, या 2 आएगा या 3 आएगा, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। अर्थात 2 या 3 बार बार आएगा, 5 नहीं आएगा, मतलब अर्थात 5 आना संभव ही नहीं है, 5 आना संभव नहीं है। अच्छा, अब इससे अगला स्टेप क्या होगा कि 6 की घात n के गुणनखंड में केवल अभाज्य संख्या 2 या 3 ही आएगा।
अब इससे अगला स्टेप, फिर ये हमें जो टॉपिक है इसका वो है अंकगणित की आधारभूत प्रमेय की अद्वितीयता हमें यह निश्चित कराती है कि 6 की घात n के गुणनखंड में 2 या 3 के अतिरिक्त कोई भी और अभाज्य गुणनखंड नहीं है। इसलिए ऐसी कोई संख्या n नहीं है जिसके लिए 6 की घात n अंक 0 पर समाप्त होगी। ये संख्या 0 पर समाप्त होगी, ऐसा कोई भी नहीं कि 5 आना जरूरी है, 5 नहीं आएगा तो 0 पर समाप्त हुआ नहीं होगी। अब इसका आपको एक उदाहरण करना पड़ेगा अपने आप। उदाहरण एग्जाम्पल 5, ये आपका होमवर्क में, एग्जाम्पल 5 आप होमवर्क में करेंगे। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 में है आपका, व्याख्या कीजिए 7 × 11 × 13 प्लस 13, ये तो फर्स्ट पार्ट है इसका, प्लस 13 भाज्य संख्या क्यों है, ये भाज्य संख्या क्यों है। तो पहले इसका हल कर लेते हैं फर्स्ट पार्ट का। 7 × 11 × 13 प्लस 13। देखो ये एक नंबर हो गया क्योंकि इन तीनों के बीच में गुणा का साइन लग रहा है। ये संख्या हमारी अलग होगी कि बीच में प्लस का साइन आ गया। अब इसमें और इसमें हम इसको देखो ऐसे भी लिख सकते हैं, या इंटू 13 प्लस 13 इंटू 1। यहाँ से 13 को कॉमन ले लिया हमने, यहाँ बचा क्या 7 इंटू 11 इंटू, यहाँ से 13 बाहर के तो 1 आ गया। अब यहाँ से 13 बाहर जाएगा तो ये 1 आ जाएगा। तो 13 77 प्लस 1 13 इंटू 78। अगर हम 78 के गुणनखंड करें तो कितना आएगा, 3 13 और ये 13 1, 13 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 13। या इसको हम लाइन से लिख लेते हैं 2 इंटू 3 इंटू 13 इंटू 13। ये सब अभाज्य संख्याएं हैं, ये अभाज्य संख्याएं हैं और अभाज्य संख्याओं के गुणन को भाज्य संख्या कहते हैं, भाज्य संख्या कहते हैं। अतः दी हुई संख्या भाज्य संख्या है। इसी का हम एक पार्ट और हम करते हैं। इसका सेकंड पार्ट है 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 plus 5। अब ये क्वेश्चन आप होमवर्क में करोगे अपने आप, बिल्कुल ऐसे जैसे मैंने अभी वो करा था। अब इसका क्वेश्चन नंबर 6 करते हैं। देखो क्वेश्चन बहुत बड़ा क्वेश्चन में मैं पूरा क्वेश्चन नहीं लिख रही हूँ इसका, मैं तुम्हें पढ़ के बता देती हूँ और इसकी मैं फ़ोटो तुम्हें भेज दूँगी। किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं। सोनिया को लगते हैं 18 मिनट, जबकि इसी मैदान का चक्कर लगाने में रवि को लगते हैं 12 मिनट। सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए दोनों एक ही स्थान पर एक ही समय पर चलना आरंभ करते हैं तो कितनी, अब ये वृत्ताकार पथ है, ये यहाँ से दोनों ने चलना शुरू करा। अब ये सोनिया तो एक चक्कर काट के यहाँ पे 18 मिनट बाद यहाँ पहुँचेगी और रवि यहाँ 12 मिनट बाद पहुँच जाएगा। रवि जल्दी पहुँच जाएगा। अब क्वेश्चन ये है कि कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। यहाँ पे दोनों ने भागते रहे भागते रहे भागते रहे दोनों, क्योंकि ये तो देर से चक्कर पूरा कर रही है, रवि जल्दी चक्कर पूरा कर, तो दोनों कब मिलेंगे। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि कितने कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। क्वेश्चन हमारा ये है। तो जब ये दोनों भागते रहेंगे, दोनों कब फिर यहाँ पे आपस में एक ही टाइम पे मिलेंगे। तो या हम इसको ये कह सकते हैं कि कम से कम कितने समय बाद, कम से कम कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। कम से कम कितने, अब देखो वर्ड आया हमारे पास कम से कम, कम से कम ये वर्ड आया। कम से कम का मतलब होता है लीस्ट, या इसको फुल फॉर्म, अब इसको लोग LCM, मतलब हमें इन दो का LCM लेना है। LCM लेने के दो तरीके हमारे, जो मैंने अभी पहले करा था उसी से कर देती हूँ। 2 9 the 18, 3 3 the 9, 3 1 the 3। अब 12 का कर लेते हैं, 2 6 the 12, 2 3 the और 3 1 the. 18 के तो गुणनखंड आ गए 2 into 3 into 3, और 12 के आ गए 2 into 2 into 3। मैंने तुम्हें LCM में बताया था, अब नंबर इसमें 2 और 3 आ रहे हैं बस। LCM में तुम्हें बताया था जो सा नंबर ज़्यादा बार आता है वो हम लिखते हैं। अब इस लाइन में 2 एक बार है और इस लाइन में 2 दो बार है, तो मतलब हमें दो बार वाला लिखना है। ऐसे 3 में देखो, इस लाइन में 3 दो बार है, इस लाइन में एक बार है, तो हमें दो बार वाला लिखना है। तो ये 2 3 4 3 12 3 36, 36 मिनट, तो हम ये लिखेंगे 36 मिनट बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे। यहाँ ये चैप्टर आपका ख़त्म होता है, सॉरी चैप्टर नहीं एक्सरसाइज ख़त्म होती है 1.2। और कल हम न्यू एक्सरसाइज इसकी हम शुरू करेंगे और ये सारा होमवर्क मुझे आप चेक कराओगे। ओके।